क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है। कह रहा है भाग के एक प्रश्न में भाजक भागफल का आठ गुना है। ध्यान देना, जहां कॉमा लगा है वहां से बात फुल स्टॉप हो रही है। भाग के एक प्रश्न में जो भाजक है वह भागफल का आठ गुना है तथा शेषफल का पांच गुना है। यदि शेषफल चालीस दिया है तो भाज्य क्या होगा? उम्मीद है कि आप सभी कर ले जाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। नहीं कर पाएंगे तो don't worry, बिल्कुल टेंशन नहीं लेने का है, मैं सब बताऊंगा। पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि भाज्य भाजक का क्या मतलब है, क्या लोचा है, इसको आप पहले अच्छे समझ लीजिए, उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं पॉइंट वाली बात पे। आइए देखिए, समझिए। यहाँ पर आप सभी बहुत बचपन से ही पढ़ते आए हैं ये सब चीजें, कोई नई नहीं है। देखिए, जिस संख्या से हम भाग करते हैं, जैसे मान लीजिए उदाहरण के लिए मैंने ये लिखा, आ, कितनी बार जाएगा, तीन बार जाएगा, तो समझना आ, ये आपका क्या है, एक छोटा सा मतलब बेसिक समझने के लिए है। जो ऊपर जाता है इसको भागफल बोलते हैं, इंग्लिश में इसको क्वेशिएंट बोलते हैं। जिस नंबर में भाग करते हैं इस नंबर को क्या बोलते हैं, भाज्य बोलते हैं, ठीक है। और जिससे भाग करते हैं इसको भाजक बोलते हैं, और जो नीचे बचता है इसको शेष बोलते हैं। इंग्लिश में इसको रिमाइंडर बोलते हैं, भाजक को इंग्लिश में डिवाइजर बोलते हैं, भाज्य को इंग्लिश में डिविडेंड बोलते हैं, एंड योग भागफल को क्वेशिएंट बोलते हैं। क्वेश्चन पे फिर से लौट के आइए। कह रहा भाग के एक प्रश्न में भाजक भागफल का आठ गुना है, यानी जो भाजक है वो भागफल के आठ गुने के बराबर है। चलिए सबसे पहले हम इसको लिख लिए, भाजक क्या है, भागफल के आठ गुने के बराबर है, यानी भागफल गुणे आठ है। ये ये आपका प्रश्न नंबर पहले का समीकरण नंबर एक बन गया। आगे कंडीशन अभी सुनते जाइएगा। कह रहा है कि शेष का पांच गुना है, कौन, वही भाजक, उसी भाजक के बारे में बात हो रही है। जैसे कहा जाए ना, कोई इंसान बड़ा गंधीला टाइप का है, खराब टाइप का है, बहुत मक्कार टाइप का है, तो ये सारे गुण उसी एक ही इंसान के हैं, है ना। तो वैसे ये कह रहा है, इसको थोड़ा सुंदर से लिखिए, जल्दी के चक्कर में गड़बड़ ना हो जाए, घबराना नहीं, भी मैं आगे बात करूंगा कि क्या होने वाला है सब कुछ। कह रहा है कि शेषफल का क्या है, शेष का पांच गुना है। ये मैंने सारी चीजें कर लिया। अब यहां समझना, इसमें हमें कुछ दिया है, नीचे देखिए शेषफल दिया है चालीस ना, तो क्या करेंगे, चालीस यहां पर शेषफल रख देंगे इंटू पांच, यानी अब आप कह सकते हैं कि जो भाजक है वो कितना है, दो सौ है। क्यों, भाजक दो सौ है मेरे भाई, भाजक दो सौ है, भागफल कितना है, भागफल तो पता ही नहीं है, हमें भाज्य निकालना है कि पता है कहीं, नहीं पता है ना। ये बताओ, अगर आपको भाजक पता है, शेषफल पता है, है? तो आप बाकी जो चीजें उन्हें निकाल सकते हो कि नहीं निकाल सकते हो ना भैया, भागफल निकाल सकते हो चाचा। देखो कैसे, इसमें रख दो ना भाजक का मान, इसमें समीकरण एक में, तो समीकरण एक में आप रखिए, भाजक की जगह पर 200 रख दिया क्योंकि भाजक 200 आ गया है, ठीक है, समझना, बराबर ये भागफल और इंटू आठ। यहां से समझना, नीचे का अलग कहानी है, ठीक है। मैंने भाजक की जगह पर ये 200 रख दिया क्योंकि इसका मान आया अभी अभी, ठीक है, बात पक्की। अब यहां से भागफल निकालेंगे तो ये आठ इधर गुणा में है, इधर आएगा भाग में हो जाएगा, यानी ये हो जाएगा दो सौ बटा आठ बराबर भागफल। बात पक्की। आठ से इसको काटेंगे कितना जाएगा, आठ एक कम आठ, आठ दूना सोलह, आठ पंचे बीस ना, पच्चीस ना, यानी भागफल कितना आ गया, पच्चीस आ गया कि नहीं आ गया पच्चीस। हम कह सकते हैं कि पच्चीस कितना है, भागफल है। अब आपको क्या क्या मिल गया, भागफल मिल गया, भाजक मिल गया, शेषफल चालीस पहले से ही दिया था, तो क्या आप भाज्य नहीं निकाल सकते हो? कैसे निकलेगा भाज्य, कैसे निकलेगा? एक छोटा सा फार्मूला लगता है, यहाँ पर देखिए, बचपन से पढ़ते आए हैं, BASIC_MATH में पढ़ाया हूं। ये भाजक गुणा भागफल धन शेष, इसमें रख करके आप भाज्य को निकाल लेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVR Study में। इतना मैंने इसलिए स्टार्टिंग में बताया बिना कुछ बोले, जिससे कि आपको लगे कि आज बहुत बेहतरीन क्लास होने वाली है, समझ रहे हैं ना। टाइम बचाने की पूरी गारंटी, कम समय में ज्यादा पढ़ाई होने वाली है। अभी मैं ये क्वेश्चन भी करने वाला हूं, लेकिन मैंने नॉन स्टॉप इसलिए किया क्योंकि अब क्लास का तरीका बदल गया है। कम टाइम में ज्यादा आपको मिले, हमारी ये कोशिश है, मतलब आपका टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होना चाहिए। आइए शुरू करते हैं। कोई भी लक्ष्य मनुष्य के साहस से बड़ा नहीं, और हारा वही जो लड़ा नहीं। तो आपको हार नहीं मानना है, लड़ना है, पूरा लड़ना है, जी जान से लड़ना है। चलिए आगे देखते हैं। सारे मान इसमें लाके रख दीजिए, बहुत आसान है, इजी है बिल्कुल। हमें भाज्य निकालना है, यानी डिविडेंड निकालना है। आइए, भाजक कितना आया था, दो सौ आया था। भागफल कितना आया था, पच्चीस आया था। शेषफल चालीस पहले से दिया था। पच्चीस का दो में गुणा करेंगे तो ये पचास हो जाएगा और दो जीरो बगल में उतर जाएगा, यानी पाँच हजार। फाइनल में अगर हम बात करें भाज्य यानी डिविडेंड की, तो ये पाँच हजार चालीस आएगा। अब इसे आप चेक भी कर सकते हैं, कोई डाउट की बात नहीं है। पाँच हजार चालीस भाज्य आया है ना, आप भाज्य यानी पाँच हजार चालीस में क्या करिए, भाग दीजिए। किससे, पाँच हजार चालीस में आप भाग दीजिए पच्चीस से, और फिर देख लीजिए जो जो कहा गया वो सब आ जाएगा। चलिए मैं आपको ऊपर करके दिखा देता हूं। समझ में आ गया, सबकी बात क्लियर हो गई ना, कोई किसी को डाउट नहीं ना। आप टू हंड्रेड से भाग करेंगे इसको, ट्वेंटी फाइव आपका भाजक आएगा, सॉरी भागफल आएगा, फोर्टी रिमाइंडर आएगा, जैसा कि क्वेश्चन में कहा था। लिख लीजिए, उतार लीजिए, कोई डाउट है तो बताइए, और मैं क्वेश्चन को अभी दिखा दूंगा एक बार स्क्रीन पर फिर से कुछ सेकंड के लिए। वैसे क्वेश्चन आप पहले देख चुके हैं। आगे बढ़ें, ये क्वेश्चन है जो कुछ सेकंड दिख रहा है। क्वेश्चन मैं ज़्यादा देर इसलिए नहीं दिखा रहा हूं जिससे कि आपको डाउट प्रॉब्लम ना हो। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बहुत ही आसान है। कह रहा है कि किसी प्रश्न में भाजक भागफल का दस गुना है तथा शेषफल का ग्यारह गुना है। यदि शेषफल साठ दिया है, सिक्सटी दिया है, तो भाज्य क्या होगा? यानी आपको डिविडेंड बताना है। ऑप्शन आपके सामने दिए हैं, बहुत ही प्यार से आप देखिए और इसमें से कोई भी एक ऑप्शन जल्दी से कमेंट करिए फट से, मैं सबको देख रहा हूं। हाँ, कमेंट सबके आ रहे हैं, इस टेंशन में ना रहिए, मैं कमेंट जरूर देखता हूं। सुषमा कुमारी, हाँ आपका कमेंट आ रहा है। ये क्लास यूट्यूब पर आप मंडे, ट्यूसडे एंड वेडनेसडे सप्ताह में तीन दिन रात आठ बजे से देख सकते हैं, ठीक है। आ, संदीप आपका भी कमेंट आ रहा है। वर्षा कुमारी, रवि कुमार, प्रियंका सिंह, मनोज, राहुल, बबीता बिश्नोई, पारुल सिंह, अंकित, हनु मिश्रा और राम कुमार यादव, अंकिता यादव, सबका कमेंट आ रहा है। मानस मिश्रा, हाँ सबका आ रहा है, पढ़ाने दीजिए। चलिए वेरी गुड, रौनक का आंसर सही है, ठीक है। ऑप्शन कौन सा सही है? बी नंबर, तिरालीस पाँच सौ साठ। देखिए कैसे क्वेश्चन में कह रहा है कि किसी प्रश्न में भाजक भागफल का दस गुना है, तो भाई सिंपल है, जैसे कह रहा है वैसे कर लेना है। भाजक भागफल का दस गुना है तो आप भागफल गुणा दस कर देंगे, तथा शेषफल का क्या कह रहा है, शेषफल के बारे में भी कुछ कह रहा है क्या, तथा शेष का ग्यारह गुना है, यानी जो अभी करे थे वही बिल्कुल तरीका करना है। ये भाजक ही है जो शेष का ग्यारह गुना है। आइए हल करते हैं। शेषफल भी दिया है क्या इसमें? हाँ, कह रहा है यदि इसमें रिमाइंडर साठ है यानी सिक्सटी है, तो यहाँ पर साठ रख दीजिए, साठ रखिए, साठ बेमानी नहीं, तो ये हो जाएगा छः सौ साठ। यानी आप कह सकते हैं यहाँ पर कि आपको भाजक भी मिल गया, ठीक है, यानी भाजक 660 आ गया, शेषफल 60 दिया है। अभी आप एक काम और भी कर सकते हो, इसको अगर इक्वेशन नंबर फर्स्ट हम बना लें तो भाजक का मान इक्वेशन नंबर वन में रख दीजिए। भाजक की जगह पर 660 बराबर भागफल, ठीक है, ये भागफल गुणा 10, ठीक है, बात पक्की। यहां से भागफल निकालेंगे मेरे भाई, ये 660 ऐसे रहेगा, इधर ये गुणा में है, इधर आएगा भाग में हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, यानी आप कह सकते हैं कि ये भागफल जो है कितना आ गया, 66 आ गया। अब ये बताइए, अगर भागफल आ गया, भाजक आ गया, शेषफल आ गया, भाज्य आ नहीं निकाल पाओगे, निकल जाएगा ना, कौन सा लगा दीजिए ना वही भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेषफल, ठीक है। तो भाज्य बराबर क्या हो जाएगा, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेषफल। तो भाजक कितना है, भाजक आया 660, भागफल कितना आया है, 66 आया है, धन शेषफल कितना था? साठ था। छियासठ का जब गुणा करेंगे आप छियासठ में तो मेरे भाई छियासठ का वर्ग होता है तिरालीस छप्पन। कितना होता है? तिरालीस छप्पन। तिरालीस छप्पन ये सिक्सटी सिक्स का स्क्वायर होता है, जहां तक मुझे पता है। कैलकुलेटर करो कितना आएगा? दुर्गेश, हाँ सही, ठीक है। और एक जीरो लास्ट में यहाँ पे था, जीरो भी लग जाएगा, धन साठ, इनको जोड़ देंगे। यार कुछ ज्यादा नहीं हो गया का? साठ भी तो जोड़ना था इसमें। नहीं ज्यादा नहीं हो रहा है, जो भी ये सब सही है अपनी जगह। जगह ये है, मतलब इसका ये है कि ये सब सही है अपनी जगह, ये जुड़ेगा तो आपका तिरालीस हज़ार छः सौ बीस आएगा, ठीक है। यानी इसमें से जो कोई ऑप्शन दिया गया ऑप्शन सही नहीं है, जो आंसर हम लोग कर रहे थे वो गलत है, इसमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। तो ये तिरालीस हज़ार छः सौ बीस अगर ऑप्शन होता तो ये सही था, ठीक है। तो परीक्षा में हम लोग लेकिन ऐसा नहीं करेंगे, ऑप्शन सही कर लेंगे, उसमें एक रहेगा नॉन ऑफ these. अगर ऐसा नहीं रहता तो पूरा क्वेश्चन गलत मान लिया जाएगा। बाद में आप लोग देखते होंगे ना सीटेट में प्रश्नों के प्रति आपत्ति दर्ज करते हैं बाद में, ये तो पूरा क्वेश्चन है चौपट था, है ना। तो ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा परीक्षा में, ऑप्शन सही आएगा। अगर इसमें से ऑप्शन सही नहीं आता है तो आप लोग उसके लिए बाद में आपत्ति कर सकते हैं, CTET, super TET, UP TET कोई भी, ठीक है। ये हो गया, समझ में आया सभी को? एक बार यस बोलिए, लिख लीजिए जल्दी से, मैं साइड हो गया हूँ। बहुत जल्दी करें, टाइम कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन होना चाहिए। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पे देखिए। देखिए अब इसमें कहानी थोड़ी सी अलग है, वो क्या है समझिए और कोशिश करिए। कह रहा कि जब क्वेश्चन में दो बार भाग देने की शर्त कही गई हो, अभी क्वेश्चन जो पढ़ रहे थे आप एक ही बार भाग हो रही थी। अब आगे देखिएगा, कह रहा कि इस प्रकार के प्रश्न में सदैव, रूल समझ लीजिए क्या करना है, इस प्रकार के प्रश्न में सदैव जो पहला भाजक है वो दूसरे भाजक से विभक्त होगा, और इस प्रकार के प्रश्न में दूसरे स्थिति का शेषफल पूछा जाता है। रूल क्या है इसका कि दूसरे स्थिति का जो शेषफल आएगा उसे प्राप्त करने के लिए पहले शेष में दूसरे भाजक से भाग दे देंगे, बस यही सिस्टम है। आइए देखते हैं, बिना क्वेश्चन के समझ में नहीं आएगा। क्वेश्चन स्क्रीन पे दिखाइए, तुरंत दिखाइए, जिससे कि समझ पाए बच्चे और जो भी कैंडिडेट हैं। देखिए इसमें दो बार भाग हो रही कि नहीं, समझिए क्या कह रहा है। कह रहा है कि किसी संख्या में 130 से भाग देने पर शेषफल 45 बच रहा है, यदि उसी संख्या में 5 से भाग दिया जाए तो शेषफल कितना बचेगा। बहुत आसान है, सिंपल है, जो बोला गया अभी रूल वही कर लीजिए। दो बार हो रहा है ना, कह रहा किसी संख्या में 130 से भाग कर रहे हैं, पहली बार क्या है, किसी संख्या में 130 से भाग हो रही है, संख्या क्या है मुझे नहीं पता है। कह रहा है किसी संख्या में 130 से भाग करने पर शेषफल 45 बच रहा है, ऐसे। फिर कह रहा है यदि उसी संख्या में पांच से भाग दिया जाए तो शेषफल कितना आएगा, यानी फिर से उसी संख्या में, उसी संख्या मतलब फिर से वही किसी संख्या पांच से भाग दिया जाए तो ये शेषफल क्या आएगा ये बताना है। बहुत आसान है। आइए देखिए, अभी जो रूल बताया मैं, फंडा बताया ना अभी स्टार्टिंग में, वही फंडा इसमें भी लगा देना है। बहुत आसान था। कह रहा है इस प्रकार के प्रश्न में सदैव पहला भाजक दूसरे भाजक से विभक्त होता है। इसका मतलब जानते हो, पहला भाजक कौन है, 130 है ना, और दूसरा भाजक क्या है इसमें 5 है, तो यानी 5 जो है उससे 130 विभक्त है कि नहीं, 5 से 130 विभाज्य है ना पूर्णतः। ये कंडीशन हमेशा मिलेगी आपको, इसे याद रखना है, ठीक है। और क्या समझना है, रूल क्या कह रहा था, रूल में कह रहा था कि दूसरी स्थिति का जो शेषफल प्राप्त करने के लिए पहले जो शेष आ रहा था फर्स्ट स्थिति में दूसरे भाजक से भाग देते हैं। तो यहाँ पर पहली स्थिति का जो शेषफल है वो कितना आ रहा है, पहली स्थिति का शेषफल 45 आ रहा है, तो दूसरी स्थिति के भाजक से भाग करते हैं, यही ना, तो यानी 45 में 5 से भाग कर देंगे, जो आएगा आंसर आ जाएगा। देख लीजिए यही रूल है ना। रूल देखिए नीचे सबसे, दूसरी स्थिति का जो शेषफल है उसे प्राप्त करने के लिए पहले शेष में दूसरे भाजक से भाग करते हैं। बहुत सिंपल है, लीजिए। यानी आपका क्या आ जाएगा आंसर, 45 से आप भाग करिए, 45 में 5 से 9 जाएगा, शेषफल आ गया कितना, जीरो। क्या पूछ रहा था, क्या पूछ रहा था, शेषफल पूछ रहा था। हो गया जो भी सब आ गया, भाज्य भाजक शेषफल सब दिख रहा है आपको। जल्दी लिख लीजिए, उतार लीजिए। शेषफल आ गया जीरो। अब फिर से क्वेश्चन एक बार देख लीजिए, एक बार क्वेश्चन देखिए फिर से, अभी सब क्लियर हो जाएगा। इसको नोट करिए फटाफट, जल्दी करिए। प्रश्न एक बार फिर से देख लीजिए, स्क्रीन पर है। शेषफल कितना बचेगा, जीरो बचेगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी तरफ आ रहा है बहुत जल्दी ही, स्क्रीन पर नजरें गड़ा के रखिए। नीचे आ गया ना चौथा। कह रहा किसी संख्या में 110 से भाग करने पर शेषफल 35 आ रहा है, यदि उसी संख्या में 20 से भाग दिया जाए तो फिर शेषफल कितना आएगा। आप लोगों में से कोई बताएगा एनीवन? ऑप्शन दे दूं मैं, ऑप्शन लिख लो। आ, पहला ऑप्शन है 48, दूसरा जीरो, अगला तीसरा ऑप्शन है 5, चौथा है नॉन ऑफ these, यानी इनमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं इसका मतलब। चलिए ट्राई कर लीजिए फटाफट, जल्दी करिए। हो गया, सभी ट्राई कर लिए, ठीक है। आ, माही, हाँ माही जी आपका कमेंट आ रहा है, बिल्कुल करेक्ट, आपने कोशिश किया, बहुत अच्छे, ठीक है। लवकुश कुमार आपका भी कमेंट आ रहा है। राधिका।
और कुछ स्पेशली कैंडिडेट हैं जिनके नाम मैं नाम लेना चाहूँगा, जैसे कि हरिश्याम, हरिश्याम जी अयोध्या से हैं, ये काफ़ी दिन से इस क्लास में जुड़े हुए हैं। अलका निगम, अन्नू, लालू यादव, सुप्रिया और आसफा, प्रियंका श्रीवास्तव, अमर, दिनेश, अजय कुमार, सबके कमेंट मुझे दिख रहे हैं। और आप लोग की अगर कोई शिकायत है तो मुझे ज़रूर बताएं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें। तो ये सेम क्वेश्चन इसी तरह इसका होमवर्क कर लीजिएगा। फोर नंबर, फाइव नंबर सवाल आपके सामने जस्ट तुरंत। देखिए फाइव नंबर जो है थोड़ा सा टाइप चेंज होगा, इसमें आपको टाइप चेंज करना पड़ेगा और इसमें आपको समझना है। कह रहा कि ऐसे प्रश्न में यदि संख्या के n गुने या संख्या के वर्ग या संख्या के घन में भाग देने की बात की जाए तो वही क्रिया जो करने को बोलेगा वर्ग, घन या भाग, पहले शेषफल के साथ करेंगे और फिर दूसरे भाजक से भाग दे देंगे। ये इसमें रूल है, फंडा है। आइए देखते हैं, जो भी क्रियाक्रम ये करने को बोलेगा वही क्रिया शेषफल के साथ करेंगे। कहते नहीं आजकल जिसको जो दोगे वही मिलेगा, अगले को गाली दोगे तो तुम्हारी पूजा नहीं करेगा, है ना। तो वैसे इसमें कह रहा है, क्वेश्चन देखिए तब समझ में आएगा। स्क्रीन पर क्वेश्चन दिखाइए। नेक्स्ट अगला कह रहा है यदि किसी संख्या में, क्या कह रहा है, यदि किसी संख्या यक्स में, संख्या नहीं पता है, 120 से भाग करने पर शेषफल 15 बच रहा है। आगे कहता है यदि 5 यक्स में 20 से भाग दिया जाए तो शेषफल क्या बचेगा। समझने की कोशिश करिए। पहले कोई संख्या है, पता नहीं क्या है, उसमें 120 से भाग दिया जा रहा है तो 15 बच रहा है। फिर कह रहा है कि उस संख्या का पांच गुना कर दो, पांच गुणे एक्स, पांच एक्स का मतलब यही ना, उस संख्या को पांच गुना कर देने पर अगर 20 से भाग दिया जाए तो क्या बचेगा। आइए देखते हैं। अभी जैसे कहा गया सेम प्रक्रिया, क्या कहा गया है, शेषफल के साथ वही क्रिया करना है जो आपको क्वेश्चन में करने को कहा जाए, बस वही करना है, सिंपल है। आइए कह रहा है ऐसे प्रश्नों में वर्ग या घन कुछ भी करने को अगर कहा जाए तो वही क्रिया शेषफल के साथ करके दूसरे भाजक से भाग दे देते हैं। तो इसमें जो शेषफल है उसको क्या करेंगे, शेषफल के साथ सारी प्रक्रिया करेंगे ना। क्वेश्चन में कह रहा है पांच गुणे एक्स, यानी उस संख्या में पांच गुना हो जा रहा है, तो हम एक काम करेंगे, शेषफल को पांच गुना कर देंगे। समझ रहे हो ना भैया हो, इसमें जो संख्या यक्स थी उसमें अगले कंडीशन में उसको पांच गुना दिखा रहा है ना, पांच गुणे यक्स में भाग देने को बोल रहा है ना, यानी पांच यक्स का मतलब यही हुआ। देखो पांच यक्स ऐसे आपको हो सकता है कुछ और लग रहा होगा, तो इसको ऐसे लिख देते हैं, तो चाहे ऐसे लिखें या ऐसे लिखें, ऐसे लिखे, मतलब एक है, ठीक है। तो संख्या तो अनजान है, यक्स थी, तो पहले एक्स में भाग देने की बात बोला गया। दूसरे कंडीशन में देखो कह रहा है यदि पांच एक्स में बीस से भाग दिया जाए, यानी पांच गुना बढ़ा रहा है, तो पांच गुना बढ़ा रहा है तो हम शेषफल को पांच गुना कर देंगे। शेषफल पचहत्तर बच रहा था ना, पंद्रह बच रहा था, तो इसको हम पांच गुना बढ़ा देंगे, पचहत्तर आ गया। और ये प्रक्रिया करके क्या करेंगे, फिर दूसरे भाजक से भाग दे देंगे, यानी आप इसे बीस से भाग दे दो, बस हो गया। बीस से भाग करिए, देखिए क्या बच रहा शेष, पचहत्तर को भाग करिए बीस से, पंद्रह बचा ना, हर कोई कर लेगा, इसमें कोई डाउट नहीं। बीस तीन साठ। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छठवां, देखिए इक्कीस मिनट होने वाला है, इतने में छह क्वेश्चन लगभग हो गए हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। बहुत जल्दी जल्दी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आज करना है। छठवां में देखिए एक चीज, छठवां करने के पहले ध्यान दीजिए, यदि अंत में भाजक बड़ा और भाज्य छोटा हो तो भाग शून्य बार जाएगा और शेषफल भाज्य के बराबर होगा। ये काहे को दिखा रहे हैं समझिएगा। आ, जो क्वेश्चन इसके पहले अभी आपने किया था, अगर हम बात करें ये चौथा नंबर, इसमें क्या बताया था मैंने आपको, याद होगा अभी आपको, अभी अभी किया था ना। ये कहा गया था कि जो कुछ याद है कि नहीं, अभी अभी बताया ना, दूसरा भाजक होगा, दूसरे भाजक से प्रथम शेषफल में भाग दे देंगे, यही बताया था ना। अभी तीसरा क्वेश्चन कराया था, इसको देख लीजिए। तो मैंने बताया था कि दूसरा भाजक से प्रथम शेषफल में भाग देंगे, यानी हम पांच से हमेशा क्या करेंगे, पैंतालीस में भाग दे देंगे। प्रथम शेषफल पैंतालीस है ना, दूसरा भाजक क्या है, पांच है ना, दिख रहा है ना। तो ये तो बहुत सिंपल जा रहा है, लेकिन अगर स्थिति यही उलट होती तो क्या होता? आप सोचिए, अगर इस क्वेश्चन में ऐसा होता कि यदि किसी संख्या में 130 से भाग देने पर शेषफल 45 बचता है, और यदि उसी संख्या में पांच से भाग देने की बजाय कहता कि 55 से भाग दिया जाए तो शेषफल कितना बचेगा? तो अब भैया यहाँ सांस रुक जाती, 55 से में भाग जावे नहीं करेगा, ये तो उल्टा हो जा रहा है। तो क्या होता, 55 से इसमें भाग जाएगा, जीरो बार जाएगा, जीरो बार आप ले जाओगे कितना होगा, जीरो हो जाएगा, घटाने 45 आएगा। बस हमें शेषफल ही तो निकालना था, शेषफल 45 आ गया, बस दशमलव बार नहीं ले जाना, ठीक है। जीरो बार जाता है किसी भी संख्या का, किसी में भाग करो जीरो बार जाता है, फिर जीरो हो जाता है। बात समझ में आई ना? ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट था इसमें का, समझने की कोशिश करते रहिए। आगे बढ़े, नेक्स्ट चार नंबर हो चुका है, पांच भी हो चुका है ना। छठवां नंबर में आपको समझना है, लेकिन ये एक बात छूट रही थी जो कंफ्यूजन आप लोगों का रहा होगा, उम्मीद है कि दूर हो गया होगा। कमेंट सबका दिख रहा है, अलका श्रीवास्तव आपका कमेंट दिख रहा है, हरी श्याम आपका भी कमेंट दिख रहा है, अनुराधा आपका भी कमेंट आ रहा है, ठीक है। आगे बढ़े, अजय कुमार, अजय जी बिल्कुल इस तरीके के बहुत सारे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, आप सारी क्लास अभी देखेंगे। और हाँ, एक काम और भी कर सकते हैं, आपके पास कोई भी बुकें हैं जिनमें super TET या टेट, सी टेट या कोई भी राज्य की टेट परीक्षा का मतलब पढ़ाया गया हो, तो आप उसमें से प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। अजय कुमार, उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। अमर, प्रियंका श्रीवास्तव, हाँ आपका भी यही सवाल था, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थोड़ा अलग है ये। कह रहा है यदि किसी संख्या में, संख्या क्या है, यक्स है, संख्या पता नहीं क्या है, कह रहा है कि इसमें यक्स से हम्म नहीं, किसी संख्या यक्स में, यानी संख्या अज्ञात है, उसमें 120 से भाग कर रहे हैं तो शेषफल 15 बच रहा है। यदि यक्स स्क्वायर में, यक्स स्क्वायर का मतलब उस अज्ञात संख्या का स्क्वायर कर देने पर, वर्ग कर देने पर, फिर उसमें 30 से भाग दिया जाए तो शेषफल क्या बचेगा। अभी अभी कंडीशन बताया था कि जो भी कंडीशन ये उस अज्ञात संख्या के साथ करेगा, हम क्या करेंगे, वही कंडीशन हम शेषफल के साथ करेंगे। इसने क्या किया क्वेश्चन में, अज्ञात संख्या जो यक्स थी उसका वर्ग कर दिया, तो हम एक काम करेंगे, हल करने के लिए हम जो शेषफल दिया पहला उसका वर्ग कर देंगे, ठीक है, उसका वर्ग कर देंगे। ये ट्रिक से ही लगेंगे, टाइम बहुत कम होता परीक्षा में, तो इसका 225 आएगा ना। और फिर क्या होगा, वर्ग करने के बाद जो दूसरा भाजक होता है उससे भाग कर देंगे। यही बताया था कि कुछ और, हरिश्याम जी बताइए, यही बताया था ना, बोलिए। नीचे डाउट ऑप्शन आ रहा है कमेंट करने का, डिस्कशन ना एप्लीकेशन में भी ना, ठीक है, सिंपल है। आइए कर लीजिए दूसरे भाजक से भाग। दूसरा भाजक क्या है, तीस है, क्वेश्चन में दिख रहा है, सात बार जाएगा पंद्रह आएगा, यानी शेषफल कितना आया पंद्रह, हो गया आंसर। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि अंत में भाजक बड़ा और भाज्य छोटा हो तो भाग शून्य बार जाएगा और शेषफल जो है वो भाज्य के बराबर आएगा, ये बात पक्की हो चुकी है। अब आगे समझिए क्या क्या होने वाला है। आ, ये वर्ग वाला हो गया, अब इसमें टाइप नंबर तीन होगा, ये टाइप नंबर दो चल रहा था अगर आपने शुरू में देखा हो तो, ठीक है। Number system के जो ये क्वेश्चन हो रहे थे शर्त वालों में, मतलब भाग पर आधारित बड़ी लंबी विधि वाली भाग में, ये दूसरा टाइप था, ठीक है। दूसरे टाइप के बाद अब तीसरा टाइप होगा आपका। थर्ड नंबर टाइप देखिए क्या कह रहा है, योग व अंतर पर आधारित, ठीक है। चाहे तो आप इसमें लिख लीजिएगा, यहां तक दिख रहा है, टाइप नंबर तीन, योग व अंतर पर आधारित प्रश्न।
अब देखिए यहाँ समझिएगा क्वेश्चन, तब आपको समझ में आएगा ऊपर का रूल वगैरह, योग व अंतर पर आधारित। जैसे अगर मैं आपसे कहूं कि 21 में कौन सी छोटी से छोटी संख्या जोड़ दें कि प्राप्त जो योगफल आए वो दो से पूर्णतः विभाजित हो जाए। अगर ऐसा कहा गया इसका मतलब जो इक्कीस है वो दो से पूर्णतः विभाजित नहीं है। भाग देके देखिए, दो एक कम दो, घटाएंगे जीरो, ऊपर से एक उतारा, अब इसमें जीरो बार भाग जाएगा, पूर्णतः विभाज्य नहीं है ना, क्यों, शेषफल आ रहा है ना। हम कह रहे हैं कि इक्कीस में हम क्या जोड़ दें कि दो से पूर्णतः विभाज्य हो जाए। इसमें तो आपको पता है कि इक्कीस में एक जोड़ दो गुरुजी बस ना, पता है ना आपको, इक्कीस में एक जोड़ दो बस बाईस हो जाएगा, बाईस दो से कट जाएगा। लेकिन अगर ये क्वेश्चन बड़ा हो जाए, यहां पर कहा जाए कि अड़तालीस हजार पांच सौ अस्सी में कौन सी छोटी से छोटी संख्या जोड़ दें कि ये पूरी संख्या पचपन से पूर्णतः विभाजित हो जाए। अरे दादा रे दादा, अब तो पचपन का पहाड़ा वाड़ा आता नहीं, अब क्या होगा? अब पचपन का पहाड़ा नहीं आता तो क्या होगा, फिर क्या होगा? तो ऐसी कंडीशन में सूत्र काम आता है ऊपर वाला। देखो सूत्र काम आता है ऊपर वाला, ऊपर वाला भगवान नहीं, ये जो दिख रहा है। कैसे जोड़ी जाने वाली संख्या अगर निकालना है तो भाजक में क्या करेंगे, भाजक में से शेषफल, क्या लिखा है यार, ये गलत लिखा क्या मुझे लग रहा है, घटा देंगे, सही लिखा गलत नहीं लिखा, ठीक है। तो भाजक क्या दो है, शेषफल क्या बचा एक ना, इसमें से घटा दो एक आया ना, यानी इक्कीस में हम एक जोड़ देंगे तो ये संख्या पूर्णतः विभाजित हो जाएगी। इसको एक दूसरे एग्जाम्पल से समझ लीजिए, थोड़ा बड़ा करके। अगर मैं इसमें भाग करूं, समझना, मैंने भाग किया 111 में, इसमें तीन से। अब 111 में कौन सी छोटी से छोटी संख्या जोड़ दें कि 111 तीन से पूर्णतः विभाजित हो जाए, समझना। देखिए ये पूरा पूरा वैसे विभाजित है, 11 में नहीं बन रहा बात, इसको 13 कर लीजिए ना, कुछ भी ऐसा करिए जिससे विभाजित ना हो। तो इसको अगर हम 113 कर लें तो ये क्या हो जाएगा, तीन ना। आप समझना, आ, ये कितना आ गया दो, यानी 113 में हम कौन सी छोटी से छोटी संख्या जोड़ दें कि दो से पूर्णतः, सॉरी तीन से पूर्णतः विभाजित हो जाए। तो वो संख्या निकालने के लिए अब हमें नहीं पता है कि 113 के आगे कौन सी संख्या आएगी जो तीन से पूरी तरह कटे, तो भाजक में से शेषफल को घटा देंगे। भाजक तीन है, तीन में से दो को घटाओ एक आएगा ना, यानी 113 में एक जोड़ेंगे 114, 114 में अगर हम भाग करेंगे तीन से तो संख्या पूर्णतः विभाजित होगी। अब ऐसे बड़े बड़े क्वेश्चन मिलेंगे, 114 करके देख लो, 114 करेंगे भैया तो ये क्या आएगा, 24 हो जाएगा, और ये तीन अठे चौबीस, ठीक है, जीरो आ जाएगा। सभी को समझ में आया, कोई डाउट नहीं ना? कुछ दिक्कत हो रही क्या क्लास में, फंस रहा है क्या कुछ? सही चल रहा है तो कमेंट करिए, लिखिए, जल्दी उतारिए।
चलिए अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। 1408 में कौन सी छोटी से छोटी संख्या को हम जोड़ दी जाए कि प्राप्त जो योग है वो 12 से पूर्णतः विभाजित हो जाए। फटाफट कमेंट करके बताइए। ऑप्शन पहला दो है, छः है, आठ है या जीरो है। मतलब 1408। साथियों मुझे सिस्टम पे थोड़ा एरर दिख रहा है कि लैग कर रहा है कुछ, अब क्या है मुझे नहीं पता चल रहा है। जब ये क्लास में देखूंगा दोबारा तो पता चल पाएगा। आप लोग बताइएगा क्या सब कुछ बढ़िया चल रहा है। फिर भी मैं पढ़ा दे रहा हूँ, अगर इसमें कुछ लैग होता लास्ट में तो मैं ये सारे जो लास्ट के क्वेश्चन है इनको फिर से करवा दूंगा अगले सेशन में, ठीक है। आप टेंशन नहीं लेना कि इसमें तो कुछ आवाज़ का झोल मोल हो रहा है। आइए 1408 ना, 1408 को हमें क्या करना है, इसमें हमें 12 से भाग करना है। कह रहा है इसमें कौन सी छोटी से छोटी संख्या हम जोड़ दें कि जो योगफल है वो 12 से पूर्णतः विभाजित हो जाए। तो पहले तो हम देखेंगे कि इसमें बच क्या रहा है। दो आया शेषफल, ऊपर जीरो घटाइए आठ आया, ऊपर से आठ उतारिए, बारह सते चौरासी, कितना आया चार ना। ट्रिक क्या थी कि जो आपका भाजक है, भाजक में से शेषफल को घटा देना है, वही आंसर हो जाएगा। तो भाजक कितना है बारह, बारह में से चार घटाओगे कितना आएगा आठ। यानी हम क्या करें, चौदह सौ आठ में आठ को अगर जोड़ दें तो जो संख्या आएगी वो क्या होगी, क्या होगी, बारह से पूर्णतः विभाजित हो जाएगी। कैसे? वैसे सिंपल सा है, सोचिए आपकी चार शेषफल बचा है ना, तो चार में बारह का भाग नहीं जा रहा है, लेकिन अगर इसमें हम आठ जोड़ देते तो ये बारह हो जाता ना। भैया आठ जोड़ने की बात हो रही ना, बारह हो जाता ना। तो अगर ये बारह रहेगा तो बारह का भाग तो बारह में जाएगा ना, जाएगा ना, तो वैसे क्लियर हो गया। बात समझ में आई? किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए अगर आप बेसिक सीखे हैं तो। BASIC_MATH नहीं आती तो आप PVR Study application में जा करके पहले जीरो लेवल जरूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहां पर बहुत सारी चीजें आपको एकदम विस्तार से बताई जाती हैं। यहाँ पर आप पढ़ रहे हैं टीचर भर्ती परीक्षा के लिए स्पेशली, हम्म, या कंपटीशन लेवल का बात करें तो इसमें उतना बेसिक जाएंगे तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि 2518 में कौन सी छोटी से छोटी संख्या जोड़ दी जाए कि योग 19 से पूर्णतः विभक्त हो। बहुत आसान है। 2518 में आइए, पच्चीस सौ अठारह भैया कौन सी छोटी से छोटी संख्या जोड़ दी जाए, 19 से बोल रहा है तो 19 से भाग करिए, घटाएंगे कितना आएगा 6, ऊपर 1, अब कितनी बार जाएगा 3 बार, घटाएंगे कितना आएगा 4, ऊपर 8, उन्नीस दूना अड़तीस, तीन बार जाएगा क्या? नहीं, आ, दो बार, घटाने पर दस आ रहा है ना। अब यहाँ पर आप देखना क्या है कि शेषफल दस आ रहा है। अगर हमें निकालना है कि इसमें कौन सी छोटी छोटी संख्या जोड़ दिया जाए कि शेषफल जो है वो पूर्णतः विभाजित हो जाए, मतलब ये संख्या, तो वो आंसर क्या है उन्नीस। उन्नीस में से दस घटाओ, भाजक में से शेषफल घटा लेना है, तो क्या आएगा नौ ना। यानी हम क्या करें, अगर इसमें नौ जोड़ देते, नौ कम है तो ये उन्नीस से पूर्णतः विभाजित हो जाता। कैसे? आप सोचो इसमें मैं नौ जोड़ देता तो ये उन्नीस हो जाता ना। अब बताओ उन्नीस का भाग उन्नीस में जाएगा ना, एक बार चला जाता, कट जाता, बात खत्म। समझ में आया ना, कितना आसान था ना। इसमें अगर किसी को कोई डाउट है तो आप बिल्कुल कमेंट करके बताओ। अलका श्रीवास्तव समझ में आ रहा है, हरिश्याम, अजय कुमार आपको भी समझ में आ रहा है, प्रिया सिंह, मोहित, रौनक, मोनू सिंह, प्रतिमा यादव, सबको आ रहा है ना? किसी को कोई डाउट नहीं ना? अर्पिता आपको भी आ रहा है ना? तो फिर बढ़िया है, अच्छा है। मिलते हैं फिर अगली क्लास में कुछ और नया लेकर के। कमेंट करके बताइएगा ये क्लास कैसी लगी। हमारी कोशिश है गागर में सागर। तीस मिनट में आपने देखिए कितना क्वेश्चन पढ़े, आज दस बारह क्वेश्चन पढ़ लिए ना, कॉन्सेप्ट भी तीन चार क्लियर हो गए, तो कितना मस्त क्लास है। कमेंट करके बताइएगा। अगर आप इस क्लास को यूट्यूब पर देख रहे हैं, क्योंकि बहुत सारी क्लासें यूट्यूब पर डेमो के रूप में भी पब्लिक की जाती हैं, तो आप ऊपर दिए गए नंबर पर संपर्क करें या फिर ना करें नंबर पर, वैसे ही गूगल प्ले स्टोर से PVR study ऐप डाउनलोड कर लीजिए। एप्लीकेशन में जा करके आप सी टेट या STET या यूपी टेट या टेट सर्च करें, आपको एक कोर्स मिल जाएगा, उसे इनरोल कर लें, जिससे आप फुल कोर्स कम समय में देख पाएँ, क्योंकि यूट्यूब पे बहुत टाइम लग जाता है, टाइम बच नहीं पाता एप्लीकेशन से। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद, दिल की गहराइयों से आपको ढेर सारा thank you, आपने इतना टाइम दिया और सीखा। उम्मीद है आपने नोट्स भी बनाया होगा।